इस तरह से ये घूमता हुआ ये आपको दिखाई दे रहा है। गुड मॉर्निंग दोस्तों, नए वीडियो में आपका स्वागत है। राजस्थान में खेत कैसे जोता जाता है इस वीडियो में आप देखने वाले हैं और बहुत ही शानदार वीडियो होने वाला है। एक जानकारी आपको नई मिलने वाली है, तो वीडियो को पूरा देखें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। जी हाँ दोस्तों, अभी बरसात का टाइम है, जून जुलाई का टाइम है और जून जुलाई में राजस्थान में बरसात होती है और जो बरसात से ली जाने वाली खेती है उसके बारे में आज मैं बात करने वाला हूं, क्योंकि आज जुलाई का दूसरा तीसरा दिन है और जुलाई में जो बरसात होती है उससे खेती ली जाती है। क्योंकि खेती करने के अभी अलग अलग तरीके हैं, आप अलग अलग भारत में अलग अलग जगह देखेंगे तो अलग अलग तरह से खेती की जाती है। यानी अलग अलग तरह का मतलब, क्योंकि खेती के लिए हमें पानी चाहिए, बरसात चाहिए या पानी चाहिए। अब बरसात का पानी आएगा या फिर हम प्राकृतिक जो है नीचे ज़मीन से निकाल करके और उस पानी से भी खेती कर सकते हैं। तो यहाँ अभी मैं बात कर रहा हूँ जो ऊपर से बारिश होती है, बरसात जो होती है, उसका पानी से, उस पानी से खेती करने का जो तरीका है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो अभी मैं जहाँ पर हूँ इस खेत में, आप देखें यहाँ मेरे पीछे ये पूरा जो खेत है, तो इस खेत को यदि देखें, इधर का जो खेत है इसको पहले जोत दिया गया है, पहले इसमें हल चला दिया गया है, बीज डाल दिया गया है। और अभी जो इधर है ये ट्रैक्टर चल रहा है, उधर ऊपर है वो, तो ये ट्रैक्टर के द्वारा अभी बीजा जा रहा है। तो इसमें क्या फ़र्क है और ये कैसे कैसे ये हो रहा है, इस पे हम ज़रूर बात करते हैं, तो आप वीडियो में बने रहें। जी हाँ दोस्तों, ये आप देखें यहाँ इधर जो है इस साइड में ये जो हल पहले चला दिया गया है और यहाँ आप देखेंगे तो यहाँ पर दूसरे तरीके से खेती की जा रही है। दूसरा तरीके का मतलब क्या हुआ, यहाँ पर जो हल चल रहा है उसके नज़दीक जाके मैं आपको दिखाता हूँ। ये आप देखेंगे ये जो तरीका है जिसमें अभी ये हल चल रहा है, इसमें क्या हो रहा है, ये ज़मीन को इधर से उधर डाल रहा है, काट काट के एक तरह से इधर से इधर डाल रहा है। तो यहाँ क्या किया गया है, इस ज़मीन के अंदर पहले से बीज डाल दिया गया है। जो हमें यहाँ पर जोतना है वो बीज पहले से ही यहाँ पर छिड़काव कर दिया गया है हाथों के द्वारा इस ज़मीन के ऊपर, और उसके बाद ये ट्रैक्टर के द्वारा ये हल चलाया जाता है। तो इससे क्या होगा कि ज़मीन के ऊपर जो भी घास फूस है, जैसे आप देखिए ये घास फूस जो है ये है, ये इससे कट जाता है। और यदि वो हल वाला चलाएंगे, दूसरा वाला मैं आपको दिखा देता हूँ, ये जो हमने पहले बात किया, इसके अंदर आप देखेंगे तो ये लाइनें से बनी हुई हैं। इसके अंदर जो ट्रैक्टर से जो हल जोता जाता है वो हल होता है और उसमें नीचे नुकीले जो है वो होते हैं और वो सीधे चलते हैं। तो उसमें दाना उसी टाइम, बीज जो है जो इसमें हमें जो अभी बोना है वो उसी टाइम डाला जाता है। लेकिन इसमें जो ये खेती हो रही है इसमें दाना पहले डाल दिया गया है और उसके बाद में ऊपर ट्रैक्टर चला करके इस मिट्टी को पलटा जा रहा है, एक तरह से काट काट के ये पलटता है तो वो दाना नीचे चला जाता है और फिर ये उगाएगा। तो इसमें और इसमें फ़र्क क्या हो गया, ये जो है इसमें हल चलेंगे, हल जो है वो भी ट्रैक्टर के द्वारा चलेगा, लेकिन उसमें घास जो उगाता है वो नहीं कटता है। लेकिन अभी जो चल रहा है इसमें घास भी कट जाता है। ये थोड़ा सा महंगा है उससे, क्योंकि ये बीघा के हिसाब से ये लोग जोतते हैं इसको, और ये थोड़ा महंगा है और ये वाला थोड़ा सा उससे सस्ता होता है। यदि हम पैसे की बात करें तो ये जो हल वाला है ये तकरीबन एक बीघा का 100 रुपया कम लगता है और ये जो है इसमें 100 रुपया ज़्यादा लगता है, या ऐसे बोल सकते हैं कि इसका तकरीबन एक बीघा का 450 रुपया लेते हैं ये ट्रैक्टर वाले, और वो जो हल वाला जो चलता है उसका तकरीबन 350 रुपया एक घंटे का, एक बीघा का ये लोग ले चार्ज करते हैं। ये है। तो ये इस तरह से ये खेत जो है जोता जाता है और खेत जोतने के बाद अगले तकरीबन 5 से 6 महीने में यहाँ पर खेती तैयार होती है। उसके बीच में बरसात होती है और बरसात यदि नहीं होती है तो खेती फिर कम होती है, और बरसात टाइम पे हो जाती है तो अच्छी खेती यहाँ पर ले पाते हैं। लेकिन ये आखिर में ही पता चलता है कि बरसात होगी कि नहीं होगी, क्योंकि बरसात जो है वो ऊपर से ही आने वाली है, उसको वो किसी के कंट्रोल में नहीं है। तो जितनी बरसात होगी उसी हिसाब से खेती यहाँ पर होती है। तो ये मेहनत इसमें बहुत लगती है, लेकिन खेती कितनी होगी ये हम पहले से तय नहीं कर सकते, इसीलिए हर साल जो है अलग अलग होता है। तो जैसे आपने सुना होगा कि अकाल पड़ गया, उसका मतलब ही वही है कि खेती अच्छी नहीं हुई तो अकाल हो गया, यानी फसल नहीं हुई। अब फसल क्यों नहीं हुई? क्योंकि टाइम पर जो चीज़ें चाहिए थी वो पूरी नहीं मिल पाई। तो उसमें एक बरसात जो है, पानी जो है वो भी बहुत ज़रूरी होता है। तो ये इस तरह से इसमें मेहनत जो है खेती में बहुत सारी होती है, लेकिन कितना मिलने वाला है ये तय नहीं होता है, पहले से पता नहीं होता है, और ये लास्ट में ही हमें पता चलता है। तो ये मैं आपको ट्रैक्टर जो है कैसे चल रहा है दोबारा एक बार दिखाता हूँ। आ जाता है ट्रैक्टर। और अभी मैं आपको ट्रैक्टर वाले भैया से मिला देता हूँ। आपका नाम बताएं भैया।
प्रभु सिंह।
प्रभु सिंह जी। जी जी। तो ये आप किस भाव में बातें हैं? आपका खेत है ये?
हमारा नहीं है, दूसरे का।
आपका नहीं है, ये दूसरे का है। तो किस मतलब क्या मतलब कैसे होता है आपका भाव क्या होता है?
500 रुपये बिकेगा।
एक बीघा का 500 रुपये लेते हैं, तो कोई कोई जैसे 400 450 भी लेता है ना। अच्छा, तो यानी 400 से 500 के बीच में आपका भाव होता है।
450, 500,
450-500 का जो भाव होता है उस भाव में आप बांटते हैं। और जो दूसरे वाला जो है, जो हमने देखा उधर जो हल चले हुए हैं, वो किस भाव में होता है?
वो 350।
उसका 350, तो तकरीबन 100-150 रुपये कम हो जाता है। तो ये देखिए अभी ट्रैक्टर जो है चालू होगा, इस तरह से ये घूमता हुआ ये आपको दिखाई दे रहा है। ये ज़मीन को काट के उधर दूसरी तरफ डाल रहा है, तो इसके साथ बीज भी जो है वो नीचे चला जाता है। और फिर जैसे बारिश आएगी, अभी गीली है ज़मीन और बारिश आएगी तो ये और गीली हो जाएगी, तो वो जो है अनाज जो डाला हुआ है वो मतलब अंकुरित हो जाता है। और इस तरह से ये खेती यहाँ पर की जाती है। तो दोस्तों आपने ये वीडियो देखा किस तरह से राजस्थान में खेती करने से पहले का जो प्रोसेस है वो मैंने आपको दिखाया। होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करें और आपका कोई कमेंट हो तो कमेंट करके हमें आप अपना सुझाव भी, और यदि चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। और आप इस वीडियो को हम यहीं तक रखते हैं। आप अपना और अपनों का ध्यान रखें। अगले वीडियो में फिर आपसे मिलेंगे। तब तक जय हिंद, जय भारत।